SA20 2023 जो इसका तीसरा मैच है ना, वो खेला जाएगा Sunrisers Eastern Cape versus Pretoria Capitals के बीच में। दोस्तों ये जो मैच होगा ना, इस मैच में दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवेंस क्या होगी और जो प्लेइंग इलेवेंस होगी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, उसमें से कौन से ऐसे बल्लेबाज हैं जो सबसे ज्यादा रन ठोकेगा और कौन से ऐसे गेंदबाज है जो सबसे ज्यादा विकेट निकालेगा। क्योंकि हम सभी ना यहाँ पे फैंटेसी क्रिकेट की विनिंग टीम बनाना चाहते हैं यार, नंबर वन रैंक लाना चाहते हैं, लेकिन क्या करें आती ही नहीं है। लेकिन अगर हमें पहले पता चल जाए ये रन मारेगा, ये निकालेगा विकेट, तो आ सकती है ना, विनिंग टीम बना सकते हैं ना, नंबर वन रैंक ला सकते हैं ना। तो फिकर नोट, आज की वीडियो में ना हम यही जानेंगे ये जो मैच होगा ना इसमें सबसे ज्यादा कौन रन मारेगा, कौन लेगा विकेट। और मैं आपको ना एक ड्रीम इलेवन की जबरदस्त टीम बनाकर दूंगा भी। और दोस्तों ये जो मैच है ना St George Park Gqberha में खेला जाएगा, तो यहाँ के पिच का बिहेवियर क्या होगा, कंडीशन क्या होगी, कितना स्कोर बनेगा, क्या वो चेंज होगा या फिर डिफेंड होगा, और यहाँ के मैदान पे कौन सी ऐसी टीम है जो बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी और जीत का झंडा गाड़ेगी, ये भी जानेंगे। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, जब इंपॉर्टेंट वीडियो है तो ऐसा करता हूं मैं जल्दी से स्टार्ट कर लेता हूं। तो फिर ऐसा आप भी करो, जल्दी से भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर डालो, क्योंकि मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूं यार, आपके बीच का रहने वाला ना आपका अपना भाई हूं। सोचो अगर आप ही सपोर्ट नहीं करेंगे तो कोई बाहर से थोड़ी ना आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए। सपोर्ट करने के लिए क्या ही करना, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो बहुत ही फायदे में है। तो आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक चीज का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ज्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। सबसे पहले हम यहाँ पे ना दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन डिस्कस करते हैं। सनराइजर्स ईस्टर्न केप की बात करें तो जो इनकी ओपनिंग जोड़ी होगी ना, एडम रोसिंगटन और सर्ल एवरी, ये दोनों ओपन करते नजर आएंगे। तीसरे नंबर पे आपको एडम मार्करम कप्तान दिखेंगे। चौथे नंबर पर ट्रिस्टन स्टब्स, पांचवें नंबर की बात करें जॉर्डन कॉक्स खेलते नजर आएंगे। छठवें नंबर पर टॉम एबल, सातवें नंबर की बात करें मार्को यानसन, आठवें नंबर की बात करें आया बुलेला गेम ने। वहीं नौवें नंबर की बात करें तो मैसन क्रेन, दसवें नंबर की बात करें सिसाडा मगाला और ग्यारहवें नंबर की बात करें जुनैद दाऊद। तो दोस्तों ये हो सकती है सनराइजर्स ईस्टर्न केप की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। वहीं बात करें प्रिटोरिया कैपिटल की तो जो इनकी ओपनिंग जोड़ी होगी फिलिप सॉल्ट और विल जैक्स, ये दोनों ओपन करते नजर आएंगे। तीसरे नंबर पर रेली रोसो आपको खेलते नजर आएंगे। चौथे नंबर की बात करें सैन डेडबेल्स, पांचवें नंबर की बात करें मार्को मैरियस, छठवें नंबर पे कैमरून डेलपोर्ट, सातवें नंबर की बात करें कप्तान वेन पार्नल, आठवें नंबर की बात करें मीगल प्रेटोरियस खेलते नजर आएंगे। नौवें नंबर पे आदिल रशीद, दसवें नंबर पे आनिस नोकिया और ग्यारहवें नंबर की बात करें तो जोशुआ लिटिल। तो दोस्तों ये हो सकती है प्रिटोरिया कैपिटल्स की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। हमारे पास दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन आ गई, अब जो जरूरी है वो जान लेते हैं, इसमें कौन चलेगा कौन हो जाएगा फ्लॉप। लेकिन उससे पहले ना थोड़ा सा पिच का बिहेवियर, कंडीशन और जो यहाँ का रिकॉर्ड्स है ना, उन सभी चीजों को जल्दी जल्दी जान लेते हैं। तो St George Park Gqberha में अभी तक टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के 35 मैच खेले गए, जिसमें से 16 मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, 18 मैच में क्या हुआ टारगेट चेज, और एक मैच में टारगेट टाई रहा। तो मतलब यहाँ पे जो चेज और डिफेंड की कहानी है ना वो बराबरी की है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 156 थ्री, मतलब यहाँ पे लो स्कोरिंग मैच होता है, तो ऐसे में जो बल्लेबाज होते हैं ना उनको फूक फूक के रखना होता है, लेकिन गेंदबाज भी नहीं ऐसे उल्टे सीधे भर लेने होते हैं। गेंदबाज विकेट लेते हैं ज्यादा, लेकिन कौन से गेंदबाज ज्यादा लेंगे ये आगे जानेंगे। टारगेट चेज की बात करें तो 149, एक सौ उनचास के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 165, एक सौ पैंसठ प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 149 से 165 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का 189 जो कि वॉरियर्स के नाम पर है। लोवेस्ट स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 82 9 विकेट जो कि डॉल्फिन्स के नाम पर है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो 150 के नीचे फर्स्ट इनिंग में 12 बार स्कोर बन चुका है। 150 से एक सौ उनसठ के बीच में फर्स्ट इनिंग में 16 बार स्कोर बन चुका है। 170 से 189 के बीच में फर्स्ट इनिंग में 7 बार स्कोर बन चुका है। 190 या इससे ज्यादा फर्स्ट इनिंग में अभी तक एक भी बार स्कोर नहीं बना। तो स्कोरिंग पैटर्न देखने के बाद क्या लग रहा है, यही लग रहा है ना यहाँ पे जो मैच होते हैं ना ज्यादातर मीडियम स्कोरिंग होते हैं या फिर लो स्कोरिंग मैच होते हैं। हाई स्कोरिंग की बात करें तो कभी कभी एक आधा मैच में हो जाता है, नहीं तो भूल जाओ हाई स्कोरिंग मैच यहाँ पे जल्दी से नहीं होता। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ना वो ग्रीन ग्रोस है। कंडीशन की बात करें तो बाउंसी कंडीशन है, जो तेज गेंदबाज है ना उनको काफी ज्यादा हेल्प करता है जो यहाँ का पीछे। और दोस्तों जो तेज गेंदबाज ना थोड़ा सा जो बॉल होती है उसको हिट करते हैं, मतलब पटकते हैं और सीने बराबर निकालते हैं, वैसे गेंदबाजों को आपको ज्यादा अपनी टीम में रखना है। और बल्लेबाजी की बात करें ना, जो बल्लेबाज थोड़ा बाउंस के साथ ना कंफर्ट फील करता है ना उन बल्लेबाजों को रखें, नहीं तो रहने दें। और जो बल्लेबाज थोड़ा सा बाउंस के सामने कंफर्ट नहीं रहता ना उनसे थोड़ा सा आप बच के ही रहें। और अगर हम यहाँ की बाउंड्री लेंथ की बात करें तो मीडियम है, इसलिए यहाँ पे इतने ज़्यादा ना चौके छक्के भी नहीं लगते। तो जो स्पिनर गेंदबाज है ना कभी कभी वो भी काम में आ जाते हैं, तो स्पिनर गेंदबाज को भी आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। I think ऐसे खिचड़ी हो रही है, आप सोच रहे हो पता नहीं क्या इधर उधर बोले जा रहा है, खिचड़ी पकाया जा रहा है। तो ऐसा करते हैं ना एक एक प्लेयर के बारे में जानते हैं। आप यही चाहते हो ना, हाँ ऐसे मजा भी आता है, आपको समझ में भी आता है। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे एडम रॉसिंगटन की। अगर हम बात करें तो विकेट कीपर बल्लेबाज है, लेकिन पारी काफी ज्यादा जबरदस्त खेलता है। लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ना जो एडम रॉसिंगटन हो गए ना नहीं चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। सल एवरी की बात करें तो आई थिंक ये भी ना चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे, तो इन भाई साहब से ना भी आप थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पे एडम मार्करम की बात करें तो एडम मार्करम ना चलेंगे, हो ही नहीं सकता। मुझे लगता है एडम मार्करम आज के मैच में साठ सत्तर की पारी खेलेंगे, तो एडम मार्करम को आपको अपनी टीम में रखना है, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर देना है। तिस्तान अस्तब की बात करें तो ये भी चलेंगे, चालीस पचास रनों की ताबड़तोड़ पारी खेलेंगे। कौन? तिस्तान अस्तब, तो इनको भी आपको अपनी टीम में रखना है, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन इनको भी कर दे। जॉर्डन कॉक्स की बात करें तो आई थिंक जॉर्डन कॉक्स आज के मैच में ना चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच कर रह सकते हैं। टॉम एबल की बात करें तो मुझे लगता है टॉम एबल आज के मैच में ना जो बल्लेबाजी होगी वो ठीक ठाक करेंगे, पच्चीस तीस रन मारेंगे, लेकिन गेंदबाजी करने आएंगे, गेंदबाजी में ज्यादा कुछ ना कर पाएंगे, तो आप इन्हें रख भी सकते हैं, क्या पता एक आधा विकेट मिल जाए, अगर 25-30 मारेंगे एक आधा विकेट मिल जाए तो बढ़िया हो जाएगा ना, तो आप इनको रख सकते हैं। मार्को यानसन की बात करें तो मार्को यानसन आज की मैच में ना बढ़िया गेंदबाजी करेंगे, क्योंकि लंबे कद के हैं और ये जो पिच है ना बाउंसी है, तो इनको हेल्प करेगा, मतलब किफायती होंगे, 2-3 विकेट भी निकाल सकते हैं। कौन? मार्को यानसन। और बल्लेबाजी करने आए, एक आध दो छक्के लगा देंगे तो सोने पे सुहागा हो सकता है। तो मार्को यानसन को आपको अपनी टीम में रखना है, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन अगर 2-3 टीम बना रहे तो इन्हें भी कर सकते हैं। अयो बुलेला गेमने की बात करें तो आई थिंक अयो बुलेला गोमने ना चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। वहीं बात करें मैसन क्रेन, तो मैसन क्रेन मुझे लगता है किफायती रहेंगे, एक आधा विकेट मिलेगा तो रख भी सकते हैं किसको, अगर किफायती रहे एक आधा विकेट मिलता है तो मैसन क्रेन को आप रख सकते हैं यहाँ पे। सिसांडा मगाला की बात करें तो आई थिंक सिसांडा मगाला की ना आज ढिसुम ढिसुम पिटाई हो सकती है, थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, विकेट एक आता मिल सकता है लेकिन महंगे काफी होंगे, तो सिसांडा मगाला से आप थोड़ा सा बच के रहें। जुनैद दाऊद की बात करें तो जुनैद दाऊद आज के मैच में ना किफायती होंगे, हो सकता है विकेट ना मिले 3-4, लेकिन एक आता विकेट मिलेगा और किफायती होंगे, तो जुनैद दाऊद को भी आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। वहीं अगर हम बात करें यहाँ पे फिलिप सोल्ट, फिलिप सोल्ट की बात करें तो मुझे लगता है फिलिप सोल्ट आज के मैच में चालीस पचास रनों की तेज तर्रार पारी खेलेंगे, तो आपको ना इनको अपनी टीम में रखना चाहिए। विल जैक्स की बात करें ये भी पच्चीस तीस रनों की पारी खेलेंगे, लंबी पारी ना खेल पाएंगे साठ सत्तर, लेकिन पच्चीस तीस या चालीस भी मार सकते हैं। कौन? विल जैक्स, तो आपको इनको भी अपनी टीम में रखना चाहिए। बाकी रेली रोसो की बात करें तो मुझे लगता है रेली रोसो आज के मैच में बड़ी पारी खेलेंगे और तेज तर्रार भी खेलेंगे साठ सत्तर रनों की, तो आपको ना इनको अपनी टीम में रखना चाहिए। हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी करना चाहिए किसको? रेली रोसो को। सैंड डेड बेल्स की बात करें तो आई थिंक सैंड से डेड बेल्स तो डेड ही हो जाएंगे, आ, मतलब ऐसे नहीं बोलना चाहिए मेरे को, मतलब आज के मैच में बढ़िया पारी ना खेल पाएंगे, जल्दी पवेलियन लौट जाएंगे, तो आप ना इसके थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। मार्को मैरियस की बात करें तो आई थिंक मार्को मैरियस भी आज के मैच में ना चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे, तो आप ना इनसे भी थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। कैमरून डेलपोर्ट की बात करें तो बल्ले से ज्यादा कुछ ना कर पाएंगे, लेकिन गेंदबाजी करने आएंगे, किफायती होंगे, एक आधा दो विकेट निकालेंगे। कौन? कैमरून डेलपोर्ट, तो आपको ना इनको अपनी टीम में रखना चाहिए। वेन पार्नेल की बात करें तो वेन पार्नेल भी ना आज के मैच में किफायती होंगे, दो तीन विकेट निकालेंगे, तो आपको इनको भी अपनी टीम में रखना चाहिए। और अगर दो तीन टीम बना रहे हैं तो वेन पार्नेल को अगर कप्तान वाइस कैप्टन कर सकते हैं तो तब भी चलेगा। मीगल पिटोरियस की बात करें तो आई थिंक मीगल पिटोरियस आज के मैच में ना चलेंगे, थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, रन पड़ेगा, विकेट एक आता मिल सकता है लेकिन महंगे साबित होंगे, तो मीगल पिटोरियस से आप थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। आदिल रशीद की बात करें तो ये भाई साहब किफायती भी होंगे और एक या दो विकेट भी निकालेंगे। कौन? आदिल रशीद, तो आदिल रशीद को भी आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। आर्निस नोकिया की बात करें तो आई थिंक आर्निस नोकिया भी आज के मैच में ना एक या दो विकेट निकालेंगे, जबरदस्त गेंदबाजी करेंगे, किफायती भी होंगे, तो आनिस नोकिया को भी आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। जोशुआ लिटिल की बात करें तो आई थिंक जोशुआ लिटिल ना चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे, थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, तो आप ना यहाँ पे जोशुआ लिटिल से थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। तो भाई लोग हमने ना यहाँ पे सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया किनकी परफॉर्मेंस अच्छी हो सकती है और कौन हो सकता है फ्लॉप। तो उम्मीद है ना इस वीडियो से आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी।
फंटासी क्रिकेट की टीम बनाने में। बाकी अगर आप मेरी टीम का इंतजार कर रहे हैं तो भाई साहब ये रही मेरी टीम। जो मैंने ये टीम बनाई है ना काफी ज्यादा एनालिसिस करने के बाद बनाई। होता है क्या, वो सारी एनालिसिस मैं ना वीडियो में भी कर सकता हूँ, लेकिन वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, आप भी बोर हो जाओगे, बस कर यार कितना दिखाएगा और मैं भी थक जाऊंगा, इसलिए सारी एनालिसिस मैंने पहले कर ली। बस इंपॉर्टेंट क्या है, आपको परफेक्ट टीम बना के देना, जो कि मैंने दे दी। बाकी अगर आपको इस मैच की दो तीन टीम चाहिए तो आपको करना क्या, डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पे टेलीग्राम की लिंक मिलेगी आपको, मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना है। मैच स्टार्ट होने के बीस पच्चीस मिनट पहले आपको इस मैच के ना दो तीन टीम मिल जाएगी मेरे टेलीग्राम पे, तो जरूर ज्वाइन करें। बस एक चीज का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना काफी ज्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन ही नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की pitch report, match preview and fantasy pick के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.